Welcome to Bharatvarsh classes. कैसे हो बच्चे आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो प्यारे बच्चों, हम लोग कक्षा आठ Jcert गणित पाठ्य पुस्तक में प्रश्नावली नौ दशमलव दो के प्रश्नों को हल कर रहे थे। पिछले वीडियोस पे हमने प्रश्न संख्या एक से लेकर प्रश्न संख्या सात तक हल कर लिया था। तो बच्चा, इसके आगे हम इस वीडियो में हल करेंगे। प्रश्न संख्या आठवां दिया गया है, क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य एवं लाभ हानि से संबंधित प्रश्न है। आठवां प्रश्न है, निम्न सौदे में होने वाले लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। पहला प्रश्न है, एक मोबाइल पचहत्तर सौ में खरीदा गया तथा इसे छियासठ सौ में बेचा गया। तो हमें यहाँ पे ज्ञात करना है कि लाभ हुआ है या हानि हुआ है, और लाभ हुआ है तो लाभ प्रतिशत क्या होगा और हानि हुई है तो हानि प्रतिशत क्या होगा। तो बच्चे, आप यहाँ पे प्रश्न से ही देख सकते हो कि मोबाइल को सात हज़ार पाँच सौ में खरीद रहे हैं और छः हज़ार छः सौ में ही बेच दे रहे हैं, तो हमें हानि हो रहा है। ठीक है, हमें हानि हो रहा है तो हानि प्रतिशत निकाल देंगे। लिखेंगे पहले प्रश्न के लिए हानि प्रतिशत। हानि प्रतिशत कैसे निकालेंगे? जितना में खरीदे हैं उसमें से जितना में बेचे उसको घटा देंगे, बट्टा क्रय मूल्य को नीचे लिखेंगे और गुना कर देंगे सौ से। इसका सूत्र होता है क्रय मूल्य घटाओ विक्रय मूल्य बट्टा क्रय मूल्य गुना सौ। क्रय मूल्य कितना था? पचहत्तर सौ। पचहत्तर सौ माइनस विक्रय मूल्य कितना था? छः हज़ार छः सौ। तो छः हज़ार छः सौ लिखें, बट्टा क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना है? पचहत्तर सौ, गुना कर देंगे सौ से। अब देखिए छियास, यहाँ पे पचहत्तर सौ में छियासठ सौ घटाएंगे तो आएगा नौ सौ बट्टा पचहत्तर सौ गुना सौ। अब पचहत्तर सौ के दो जीरो से सौ का दो जीरो कट जाएगा। अब देखिए पचहत्तर और नौ सौ पंद्रह का पहाड़ा में काटते हैं, पंद्रह पच्चे पचहत्तर, पंद्रह छक नब्बे, जीरो का जीरो। अब फिर से पाँच का पहाड़ा में साठ कट जाएगा बारह बार में, बारह पच्चे साठ, तो बारह प्रतिशत, यानी यहाँ हानि प्रतिशत आया है बारह। पहला प्रश्न का उत्तर क्या होगा? बारह प्रतिशत। यानी हम मोबाइल को पचहत्तर सौ में खरीदते हैं और छः हज़ार छः सौ में बेचते हैं तो हमें बारह प्रतिशत की हानि होगी। प्रश्न संख्या दूसरा भी इसी प्रकार है बच्चा। एक बैटरी अठारह सौ में खरीदी गई तथा सोलह सौ में बेची गई, तो हमें ज्ञात करना है कि हानि हुआ है या लाभ हुआ है। तो प्रश्न में ही देख सकते हो कि हम लोग खरीद रहे हैं अठारह सौ में, बेच रहे हैं सोलह सौ में, सीधा हमें दो सौ रुपये का घाटा हो रहा है। ठीक है, तो घाटा हो रहा है यानी हानि हो रहा है, हानि प्रतिशत ज्ञात कर देंगे। लिखेंगे हानि प्रतिशत बराबर क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य बट्टा क्रय मूल्य गुना सौ, यही सूत्र लिख देंगे। क्रय मूल्य कितना था? अठारह सौ, विक्रय मूल्य कितना था? सोलह सौ, तो अठारह सौ माइनस सोलह सौ, बट्टा में क्रय मूल्य को लिखना है, क्रय मूल्य अठारह सौ, गुना कर देंगे सौ से। अठारह सौ में सोलह सौ घटाएंगे तो आएगा दो सौ, बट्टा अठारह सौ गुना सौ कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे काट लेते हैं, यहाँ दो सौ में दो जीरो है, अठारह में पीछे दो जीरो है, तो दो जीरो से दो जीरो कट गया। दो का पहाड़ा में अठारह काट लेंगे नौ बार में, ठीक है, दो नौ अठारह। अब यहाँ आया सौ बट्टे नौ, इसको कीजिएगा तो आएगा ग्यारह सही एक बट्टे नौ, तो ग्यारह सही एक बट्टे नौ प्रतिशत यहाँ पर हानि होगी। पहले प्रश्न का उत्तर होगा बारह प्रतिशत हानि और दूसरे प्रश्न का उत्तर होगा ग्यारह सही एक बट्टे नौ प्रतिशत हानि। प्रश्न संख्या दसवां यहाँ दिया गया है, सॉरी इसके बाद नौवां प्रश्न दिया गया है, निम्न सौदे में होने वाले लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो पहला प्रश्न है, एक फल विक्रेता सौ संतरों की टोकरी ढाई सौ में खरीदता है तथा प्रति सत्ताईस दर्जन की दर से बेच। तो बच्चों लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात करने के लिए हमें क्या क्या पता होना चाहिए? हमें तो सबसे पहले क्रय मूल्य पता होना चाहिए और विक्रय मूल्य, यानी वस्तु को हम कितने में खरीद रहे हैं और कितना में बेच रहे हैं, इसी से हम लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात करते हैं। जैसे हम वस्तु को पाँच रुपये में खरीद रहे हैं और दस रुपये में बेच रहे हैं तो लाभ होगा। यदि हम वस्तु को पाँच रुपये में खरीद रहे हैं और तीन रुपये में बेच रहे हैं तब तो हानि होगा। तब यहाँ पे हम सबसे पहले खरीदने वाला मूल्य ज्ञात कर लेते हैं और बेचने वाला मूल्य, उससे हमें पता चल जाएगा कि लाभ होगा या हानि होगा। यदि लाभ होगा तो लाभ प्रतिशत निकाल देंगे, हानि होगा तो हानि प्रतिशत निकाल देंगे। सौ संतरों की टोकरी को ढाई सौ में खरीदता है, ठीक है, तो यहाँ पे क्रय मूल्य क्या हो जाएगा, ढाई सौ रुपये हो जाएगा। विक्रय मूल्य ज्ञात करते हैं, प्रति दर्जन सत्ताईस रुपये की दर से बेचता है, तो लिखेंगे संतरों का विक्रय मूल्य कितना है, सौ संतरों को यहाँ पे सत्ताईस रुपये की दर से प्रति दर्जन बेचता है। दर्जन है उसको हम लोग बदलेंगे यहाँ पे, तो बट्टा में बारह लिखेंगे, तो सौ गुने सत्ताईस बट्टे बारह हो गया। इसे हल कीजिए तो ये सत्ताईस और बारह कट जाएगा तीन का पहाड़ा में, तीन नौ सत्ताईस, तीन चौक बारह, चार का पहाड़ा में सौ कट जाएगा पच्चीस बारह में, पच्चीस की गुना नौ सौ करेंगे तो आएगा दो सौ पच्चीस। अब देखिए क्रय मूल्य है ढाई सौ रुपये, विक्रय मूल्य है दो सौ पच्चीस रुपये, यानी दो सौ पचास रुपये में खरीद रहे हैं, दो सौ पच्चीस रुपये में ही बेच दे रहे हैं। तो हमें क्या हो रहा है, हमें तो हानि हो रहा है, क्योंकि ढाई सौ में खरीद के दो सौ पच्चीस में बेचेंगे तो यहाँ पे पच्चीस रुपये का हानि हुआ, तो हमें यहाँ पे हानि प्रतिशत ज्ञात कर देना है। हानि प्रतिशत बराबर क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य बट्टा क्रय मूल्य गुना सौ, यही होता है। क्रय मूल्य क्या था, क्रय मूल्य दो सौ पचास रुपये था, विक्रय मूल्य कितना था, दो सौ पच्चीस रुपये।
बट्टा में क्रय मूल्य लिखना है तो 250 लिखेंगे बट्टा में, गुना कर देंगे 100 से। 250 में 225 घटाएंगे तो आएगा 25 बट्टा 250 गुना 100, दो यहाँ पे कट जाएगा, 25 का पहाड़ा में 250 दस बार में, और 10 के एक जीरो से 100 का एक जीरो कट गया, 10 प्रतिशत, यानी यहाँ 10 प्रतिशत की हानि हो रही है। ठीक है, इसका आंसर क्या होगा, 10 प्रतिशत हानि। आप इसे नोट कर लीजिए बच्चा, इसी का प्रश्न संख्या दो में यहाँ पे इसे मिटाकर करवा दूंगा। पहले प्रश्न पढ़ लेते हैं। गीता ने 45 दर्जन पेंसिलें 20 रुपये प्रति दर्जन की दर से खरीदी तथा उसने पेंसिलों का 3 रुपये प्रति दर की दर से बेची। यानी 45 दर्जन पेंसिल 20 रुपये प्रति दर्जन की दर से खरीद रही है और प्रति पेंसिल यानी एक पेंसिल को 3 रुपये में बेच रहा है। तो बताना है कि यहाँ पे लाभ होगा या हानि होगा। लाभ होगा तो लाभ प्रतिशत निकाल देंगे, हानि होगा तो हानि प्रतिशत निकाल देंगे। सबसे पहले हम पेंसिलों का क्रय मूल्य ज्ञात करते हैं। देखिए 45 दर्जन पेंसिल 20 रुपये प्रति दर्जन है, यानी एक दर्जन पेंसिल का मूल्य 20 रुपये है और कितने दर्जन है टोटल 45 दर्जन। तो 45 की गुना 20 से होगी, 45 दूनी 90 और एक जीरो और, यानी 900। 900 रुपये यहाँ पर पेंसिलों का क्रय मूल्य आया और प्रति पेंसिल 3 रुपये की दर से बेच रही है। पेंसिल कितना है, एक दर्जन में कितने पेंसिल होते हैं, एक दर्जन का मतलब है 12। तो हम यहाँ पे कर लेंगे, लिखेंगे पेंसिलों का विक्रय मूल्य 45 दर्जन पेंसिल है, एक दर्जन पेंसिल में हो, एक दर्जन में होते हैं 12 और प्रति को कितना में बेच रहा है 3 में, तो गुना कर देंगे 3 से। 45 क्यों लिखे, क्योंकि 45 दर्जन पेंसिल है। 12 क्यों लिखे, क्योंकि एक दर्जन में 12 पेंसिल होते हैं, इसको गुना कर देंगे 12 से तो यहाँ पे हो जाएगा। और प्रति पेंसिल को 3 रुपये में बेच रहा है, इसलिए गुना किए 3 से। इन सभी की गुना करेंगे तो हमारा विक्रय मूल्य ज्ञात हो जाएगा। गुना करने पर होगा 1620। यहाँ पे खरीद तो रहे हैं 900 में और बेच रहे हैं 1620 में, हमें तो लाभ हो रहा है तो लाभ प्रतिशत निकाल देंगे। लाभ प्रतिशत बराबर, अब लाभ प्रतिशत कैसे निकालते हैं, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य बट्टा क्रय मूल्य गुना 100। ठीक है, विक्रय मूल्य कितना है 1620, क्रय मूल्य कितना है 900 बट्टा क्रय मूल्य कितना है 900 गुना 100 कर देंगे। 1620 में 900 घटाएंगे तो आएगा 720 बट्टा 900 गुना 100 कर देंगे। अब यहाँ काट लेते हैं, कट जाएगा 900 का दो जीरो से 100 का दो जीरो कट गया, 9 का पहाड़ा में 720 काटेंगे तो 80 बार में कट जाएगा। 80 प्रतिशत यहाँ पे लाभ हो रहा है। लाभ प्रतिशत क्या होगा 80। तो ऐसे आपको निकाल लेना है। प्रश्न संख्या यहाँ दसवां करते हैं बच्चा। दसवां प्रश्न भी इसी प्रकार है। दसवां प्रश्न कहता है 300 किलोग्राम चावल 15 रुपये प्रति किलोग्राम की दर से खरीदा गया तथा 5 प्रतिशत हानि पर बेच दिया गया। हानि तथा विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए।
प्रश्न बहुत ही आसान है बच्चों। पहले यहाँ पे देखिए 300 किलोग्राम चावल है और पंद्रह रुपये किलो प्रति किलो है, तो हम पहले चावल का क्रय मूल्य ज्ञात कर लेंगे। पंद्रह रुपये एक किलो का है तो 300 किलो का कितना होगा, पंद्रह की तीन सौ की गुना पंद्रह सौ होगा, पंद्रह तिया पैंतालीस और दो जीरो, पैंतालीस सौ रुपये क्रय मूल्य आ गया। और यहाँ पे पाँच प्रतिशत हानि पर बेच दिया गया, तो हानि प्रतिशत हानि प्रतिशत होता है हानि गुना सौ बट्टा क्रय मूल्य। हानि प्रतिशत कितना दे रखा है, पाँच, तो पाँच बराबर हानि हमें ज्ञात करना है, तो हानि गुने सौ बट्टा क्रय मूल्य है पैंतालीस सौ। अब पैंतालीस सौ का दो जीरो से सौ का दो जीरो कट गया, यहाँ पैंतालीस इधर गुना यहाँ बट्टे में है, इधर आएगा तो होगा गुना में, पाँच गुने पैंतालीस बराबर हानि, पैंतालीस गुना पाँच से करेंगे तो आएगा दो सौ पच्चीस। हानि कितना आया दो सौ पच्चीस, यानी जो पाँच प्रतिशत की हानि हो रही है वो दो सौ पच्चीस रुपये है। तो पैंतालीस सौ में दो सौ पच्चीस घटा देंगे, हमें यहाँ पे विक्रय मूल्य ज्ञात हो जाएगा। तो विक्रय मूल्य बराबर क्रय मूल्य माइनस हानि। क्रय मूल्य कितना है पैंतालीस सौ, हानि कितना आया दो सौ पच्चीस, पैंतालीस सौ में दो सौ पच्चीस घटा देंगे चार हज़ार दो सौ पचहत्तर, तो चार हज़ार दो सौ पचहत्तर विक्रय मूल्य होगा, हानि होगा दो सौ पच्चीस रुपये। ऐसे आपको ज्ञात कर लेना है। यहाँ पे हानि प्रतिशत ज्ञात करने का यह सूत्र है, लाभ प्रतिशत ज्ञात करने का भी यही सूत्र है। यहाँ पे क्या होगा, लाभ गुने सौ बट्टा क्रय मूल्य। प्रश्न संख्या ग्यारहवां यही दे रखा है, इसी से संबंधित है। एक वस्तु आठ हजार रुपये में खरीदी गई तथा दस प्रतिशत लाभ पर बेची गई, लाभ तथा विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लिख लेंगे वस्तु का क्रय मूल्य जो कि आठ हजार रुपये है। अब हम लिखेंगे लाभ प्रतिशत। लाभ प्रतिशत क्या होगा, लाभ गुने सौ बट्टा क्रय मूल्य। लाभ प्रतिशत कितना दे रखा है दस, तो दस प्रतिशत बराबर लाभ गुने सौ यहाँ पे होगा। क्रय मूल्य कितना है आठ हज़ार रुपये, तो आठ हज़ार लिख देंगे। आठ हज़ार के दो जीरो से सौ का दो जीरो कट गया, यहाँ पे बचा अस्सी, अस्सी इधर आएगा तो होगा गुना में दस गुने अस्सी बराबर लाभ, तो आएगा आठ आठ सौ रुपये। तो लाभ कितना आ गया, आठ सौ रुपये लाभ आ गया। लाभ कितना आ गया बच्चा, लाभ यहाँ पर आ गया आठ सौ रुपये। यानी वस्तु को आठ हज़ार रुपये में बेच, आठ हज़ार रुपये में खरीद रहे हैं और आठ सौ रुपये का लाभ हो रहा है, दोनों को जोड़ देंगे हमें विक्रय मूल्य ज्ञात हो जाएगा। तो विक्रय मूल्य बराबर क्रय मूल्य प्लस लाभ। क्रय मूल्य आठ हज़ार रुपये है और आठ सौ रुपये का लाभ हो रहा है, तो आठ हज़ार प्लस आठ सौ अठासी सौ, तो अठासी सौ रुपये यहाँ पे विक्रय मूल्य होगा, लाभ होगा आठ सौ रुपये। तो बच्चों इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। आशा करता हूँ कि आपको ये प्रश्न उत्तर समझ में आए होंगे। आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने दोस्तों में, और यदि आप लोग भारतवर्ष Classes पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद बच्चा।